दोस्तों, क्या आपके भी फ़ोनपे के अंदर यही प्रॉब्लम आ रहा है? जब भी दोस्तों आप बैलेंस चेक करने जा रहे हो तो यहाँ पर Technical Issue बता रहा है। खास करके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया वालों को ज़्यादातर ये दिक्कत आ रही है बैलेंस चेक करने में या फिर कोई भी पेमेंट करने में, है ना, बार बार Technical Issue आ जा रहा है। जैसा कि आप यहाँ पर देख लीजिए, वापस से दोस्तों मैं आपके सामने करके दिखाता हूँ। यहाँ पर हम बैलेंस चेक करने जाते हैं तो यहाँ पर हमने यूपीआई पिन डाल दिया है, यस के ऊपर हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद पहली बात तो ये काफ़ी टाइम तक गोल गोल घूमता है, जैसा कि आप यहाँ पर खुद ही देख सकते हो, है ना। उसके बाद लास्ट में आ जाता है Technical Issue. अब भाई ये है क्या, कैसे आप इसे सॉल्व करेंगे? कई लोग तो यहाँ पर फ़ोनपे को डिलीट करके दोबारा से डाउनलोड करके सारा प्रोसेस सेटअप किए, फिर भी दोस्तों यही समस्या आ रही है। बैंक को अनलिंक करके किया, उसके बाद रीसेट भी कर लिया यूपीआई पिन, फिर भी यही समस्या आ रही है। तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो अगर आपके फ़ोनपे के अंदर भी यही प्रॉब्लम आ रहा है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपका अकाउंट है, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ ये जो प्रॉब्लम आया है हमारे फ़ोनपे के अंदर, ना बैलेंस चेक हो रहा है ना ही ट्रांजैक्शन हो रहा है ना, बार बार Technical Issue आ रहा है, इसका क्या सॉल्यूशन है, कैसे आप इसे सॉल्व करेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों मेरा ना एक दूसरे बैंक में भी अकाउंट है, तो यहाँ पर उसका बैलेंस मैं आपको चेक करके दिखाना चाहता हूँ कि उसका चेक हो रहा है या फिर नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर हम चेक बैलेंस के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक में हमारा अकाउंट है, इसके ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो यूपीआई पिन है उसे डाल लेता हूँ। तो यहाँ पर हमने यूपीआई पिन डाल दिया है और इसे हम जो है सबमिट कर देते हैं। जैसे दोस्तों हमने इसे जो है सबमिट किया है और इसका दोस्तों आप देखेंगे तो जो बैलेंस है वो यहाँ पर आसानी से चेक हो रहा है, ठीक है। मतलब कि इसमें कोई भी समस्या नहीं है दूसरे बैंक में। लेकिन अगर बात करें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, ठीक है, जैसे कि इसमें आप देख लीजिए, वापस से एक बार हम ट्राई करके देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर यूपीआई पिन डालते हैं, यूपीआई पिन डालने के बाद हम यस के ऊपर क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर फेचिंग बैलेंस लिखा हुआ आ रहा है आपके सामने, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और फाइनली वही प्रॉब्लम आप यहाँ पर दोबारा से देख सकते हैं, Technical Issue. अब दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है ये आखिर फ़ोनपे का है या फिर बैंक का है, है किसका, मैं समझाता हूँ। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है ना ये मेनली बैंक का है, यानी कि अगर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट है तो समझ लीजिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो सर्वर है वो डाउन चल रहा है। यानी कि दोस्तों इस केस में अगर आप अपने phonepe App को डिलीट कर देंगे, दोबारा से इंस्टॉल करके पूरा सेटअप वगैरह करेंगे, तो भी दोस्तों आपको यही प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। अगर आप दोस्तों अपना यूपीआई पिन भी रीसेट करके करेंगे तो भी यही प्रॉब्लम आएगा, बैंक को अनलिंक करके वापस से लिंक करेंगे तो भी यही प्रॉब्लम आएगा। इसका जो सॉल्यूशन है दोस्तों वो यही है कि आपको वेट करना पड़ेगा। लेकिन मान लीजिए आपको बैलेंस चेक करना है, आपको किसी को पेमेंट करना है, तो ऐसे में आप क्या करेंगे? तो ऐसे में दोस्तों आप दो चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है यूनो ऐप। जी हाँ दोस्तों, SBI का एक ऐप आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ यूनो ऐप, ठीक है, जिसे मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर रखा है योनो SBI।
इससे भी दोस्तों आप जो है बैलेंस आसानी से चेक कर सकते हैं और काफ़ी सारे जो है पेमेंट वगैरह ट्रांसफ़र वगैरह भी होता है, ठीक है। तो इससे भी इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं जब तक फ़ोनपे के अंदर ये सर्वर प्रॉब्लम आ रहा है। और मान लीजिए आप इस ये मतलब कि इस्तेमाल ही नहीं करते, आपके फ़ोन में ये नहीं है, तो कैसे आप बैलेंस चेक करेंगे, तो क्या इसका उपाय है वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो उसके लिए दोस्तों आप SBI का ये जो नंबर है ना, इसका यूज़ कर सकते हैं। यानी कि इस पर दोस्तों बस आपको एक मिस कॉल देना होगा। ये नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं nine double two three eight, उसके बाद पाँच बार सिक्स आप डाल दीजिए, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरा का पूरा नंबर है। ये नंबर पर जैसे ही दोस्तों आप मिस कॉल देंगे, आपका जो बैंक बैलेंस है वो मैसेज के जरिए आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये एक आसान तरीका है बैंक बैलेंस चेक करने के लिए। अब जब तक दोस्तों ये फ़ोनपे का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तब तक आप इसका ही इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ़ोनपे को दोस्तों आप कुछ भी कर ले, लाख कोशिश कर लेंगे तो भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों ये बैंक की तरफ से प्रॉब्लम है, समझ हो। क्योंकि अगर फ़ोनपे का इशू होता तो किसी भी बैंक में मतलब कि बैलेंस चेक नहीं होता या फिर कुछ भी है ना, लेकिन सिर्फ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ये प्रॉब्लम आ रहा है, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बैंक का सर्वर डाउन है, समझ गए पूरा। तो ये चीज़ आपको करना है, यानी कि अगर आपको बैलेंस चेक करना है तो मिस कॉल मारकर चेक कर सकते हैं, या फिर ट्रांजैक्शन वगैरह करना है तो यूनो SBI या फिर इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.